Hello guys, welcome to online mantra. इस वीडियो में Bharat Ratan अवार्ड के बारे में जानेंगे, जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है, स्टैटिक जीके का पार्ट है। तो चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं। Bharat Ratan highest civilian award है, Bharat Ratan highest civilian award है। और ये इसकी स्टार्टिंग कब हुई थी? दो जनवरी, दो जनवरी उन्नीस सौ चौवन में। इसकी, इसकी स्थापना कब हुई थी? दो जनवरी उन्नीस सौ चौवन में। इसको विदाउट डिस्क्रिमिनेशन, बिना किसी भेदभाव के, बिना किसी ऑक्यूपेशन, कोई पोजीशन, को, कोई भी लड़का हो लड़की हो, बिना किसी जेंडर के, बिना किसी डिस्क्रिमिनेशन, बिना भेदभाव के दिया जाता है। ठीक है, तो highest civilian award है। दो जनवरी उन्नीस सौ चौवन में इसकी स्थापना की गई थी। बिना किसी जाति धर्म भेदभाव को के बारे में भेदभाव नहीं करके इसको दिया जाता है। ठीक है गाइज, आगे देखते हैं ये किस किस फील्ड में दिया जाता है। आर्ट के फील्ड में, लिटरेचर और literature and science and public services, जो पब्लिक सर्विसेज जो समाज सेवा करते हैं, या फिर आर्ट में, लिटरेचर एंड साइंस के क्षेत्र में Bharat Ratan दिया जाता है। एक साल में मैक्सिमम तीन लोगों को ही दिया जाता है। ठीक है गाइज, एक साल में मैक्सिमम तीन लोगों को ही दिया जा सकता है। और प-, पर एक एक्सेप्शन है, एक नाइनटीन नाइन्टी नाइन में एक एक्सेप्शनल ईयर है जिसमें चार लोगों को दिया गया था। बस यही एक एक्सेप्शनल है जिसमें चार लोगों को दिया गया था, अदरवाइज सब में हर, हर साल तीन को ही दिया जाता है। अब नेक्स्ट है, ये किसके द्वारा दिया जाता है? ये प्रेसिडेंट के द्वारा दिया जाता है। और कब दिया जाता है? रिपब्लिक डे पे दिया जाता है। इसमें कोई रुपए धनराशि नहीं दी जाती, इसमें सिर्फ एक सम्मान दिया जाता है। और जो पीपल की पत्ती की जो शेप होती है उस पर Bharat Ratan लिखा होता है और एक सर्टिफिकेट दिया जाता है। इसमें कोई रुपए वगैरह नहीं दिया जाता। ये एक ऑनर वाला अवार्ड है, मतलब इसमें सम्मान दिया जाता है। अभी तक टोटल कितने लोगों को दिया गया है? अड़तालीस लोगों को दिया गया है अभी तक टोटल। और पहली बार जब, अ, नाइनटीन फिफ्टी फोर में तीन लोगों को दिया गया था, तो सबसे पहला किसको दिया गया था? एस राधाकृष्ण। ये याद रखना, सबसे पहले किसको दिया था? एस राधाकृष्ण, फिर सी राजगोपालाचारी, फिर C V Raman. C V Raman को फिजिक्स के क्षेत्र में दिया गया था। तो पहला S Radhakrishna, C Rajagopalachari and third is C V Raman. Next है कि अब तक, अ, सिक्सटीन पर्सन ऐसे हैं जिनको पोस्टह्यूमस का दिया गया है, लेकिन अभी सेवनटीन हो जाएंगे क्योंकि अभी कल, अ, जो हमारे ऑनरेबल, अ, प्रणब मुखर्जी हैं उनकी डेथ हो गई है, तो इस वजह से इतने पोस्टह्यूमस के हैं। ठीक है गाइस, पहला जो पोस्टह्यूमस अवार्ड है वो किसको मिला था Bharat Ratan में? वो था लाल बहादुर शास्त्री, उनको मरणोपरांत दिया गया था Bharat Ratan.
अब ये क्वेश्चन पूछते हैं, सबसे छोटी एज में किसको दिया गया? सबसे छोटी एज में सचिन तेंदुलकर को दिया गया। वो उनको सबसे कम उम्र के व्यक्ति हैं जिनको Bharat Ratan मिला हुआ है। और सबसे ओल्ड एज के पर्सन कौन है? धोंडो केशव कार्वे। ये पर्सन ऐसे हैं, इनको, इनकी बहुत ज़्यादा ओल्ड एज थी, तब इनको Bharat Ratan पुरस्कार मिला। ठीक है गाइज, अब फर्स्ट सिंगर, फर्स्ट सिंगर कौन है जिसको Bharat Ratan मिला? उनका नाम है सुब्बा लक्ष्मी। उनका क्या नाम है? Subba Lakshmi. First nationalised citizen Mother Teresa. Non Indian, non Indian दो हैं, Khan Abdul Ghaffar Khan and Nelson Mandela. कौन कौन है? Khan Abdul Ghaffar Khan and Nelson Mandela. ये नॉन इंडियन है, मतलब इंडिया के नहीं है। आगे देखते हैं। अब दो साल ऐसे हैं जिनमें मतलब दो ऐसे ऐसे गैप आए जिनमें अवार्ड नहीं दिया गया, जिनमें कोई प्राइज़ कोई अवार्ड नहीं दिया गया। तो वो साल कौन कौन से हैं? 1977 से 1980 तक और 1992 से 1995। ये पीरियड ऐसे हैं जिनमें कोई अवार्ड कोई वो नहीं दिया गया। नेक्स्ट है 1992, इसमें सुभाष चंद्र बोस को दिया गया था, फिर सरकार ने वापस ले लिया था ये अवार्ड, इनसे वापस ले लिया था। कब? 1992 में इनको अवार्ड रिटर्न करना पड़ा। अभी अपने 2019 के, अभी 2019 में भी तीन लोगों को दिया गया है। एक भूपेन हजारिका, ये भूपेन हजारिका है, इनको 2019 में अभी लास्ट ईयर दिया है। ठीक है गाइस, एक तो ये हो गए। दूसरे कौन है? नानाजी देशमुख, इनको भी, इनको मरणोपरांत दिया गया है, ये इनकी डेथ हो चुकी है। और नाना भूपेन हजारिका की भी डेथ हो चुकी है। अब नेक्स्ट है प्रणब मुखर्जी, इनका तो आपको सभी को पता होगा, इनकी तो कल ही डेथ हुई है, तो इन तीन लोगों को दिया गया है। अब ये तीनों, इन तीनों की डेथ हो चुकी है, तो पोस्ट्यूमस अवार्ड होगा। कौन कौन से? नाना हजारिका, नो सॉरी, प्रणब मुखर्जी, भूपेन हजारिका और नानाजी देशमुख। ठीक है गाइज, तो इन तीनों को two thousand, two thousand nineteen में अवार्ड दिया गया है। Thank you guys, I hope आपको अच्छा लगा होगा content. Thank you for watching the video. Do subscribe if you like the video, please hit the like button. Thank you.